Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में डिज़ाइनर फ्रंट नेक की डिज़ाइन की कटिंग और stitching करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे फैब्रिक लिया है, तो लाइनिंग फैब्रिक लेना है, प्लेन फैब्रिक लिया है और हमने यहाँ पर नेट फैब्रिक लिया है। इसकी कटिंग जो है वो पहले हम पेपर पर करेंगे। तो यहाँ से पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी इसे हम बोट नेक पर बनाएंगे तो टोटल लेंथ जो इसकी वो हम 14 इंच की रखेंगे। 1 इंच इसमें प्लस करना है मार्जिन का, तो 15 इंच लेना है और लाइन को ड्रॉ कर देना है। शोल्डर ले रहे हैं 7 इंच, आर्म होल लेना है 6.5 इंच। यहाँ से चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच और यहाँ पे 2 इंच मार्जिन के लिए ले लेना है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 28 का fourth part 7 inch, 2 inch tucks के लिए और 2 इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। अभी यहाँ पे प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है, तो यहाँ से हम 3.5 इंच पे मार्किंग करेंगे। टक्स पॉइंट आएगा हमारा 10 इंच पर। प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो वेट है वो 2 इंच की रखेंगे। यहाँ से 2 इंच लेकर शेप दिया है। अभी यहाँ पे हमें नेक की विड्थ लेनी है, तो नेक की जो विड्थ है वो हम 3 इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ भी हमें 3 इंच लेनी है। एक बॉक्स बनाकर इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अब यहाँ पे नेक की जो लेंथ है वो 8 इंच की रख रहे हैं।
यहाँ से हमें लेना है 1.5 इंच और यहाँ से लेना है 1.25 इंच। यहाँ से ये वाली लाइन को मिला देना है। ये देखिए इस टाइप से हाफ इंच शोल्डर को डाउन करना है, ठीक है। और यहाँ से इसको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो देखिए हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कर दी है, तो सेंटर से भी कट कर देना है इसको। तो आप सिंगल फैब्रिक या डबल फैब्रिक पर भी इसे कट कर सकते हैं, पेपर पर सॉरी। यहाँ से हाफ इंच का शेप देना है हमको और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए इस टाइप से कट कर लिया, ये फ्रंट पार्ट हो गया। इसकी कटिंग हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे, तो ये छोटा वाला जो पार्ट है उसको हम नेट फैब्रिक पर ही कट करेंगे डायरेक्ट। तो देखिए इसकी मार्किंग हमने कर ली है और अब हम इसे कट करेंगे। ये देखिए इसको भी मेन फैब्रिक पर कट कर देना है। ये देखिए अभी ये नेट फैब्रिक पर ये वाला पार्ट को कट करना है, तो उसको अच्छे से सेट कर लेना है। पिन अप कर लिया हमने इसको, अब इसे हम कट करेंगे यहाँ से एज it is. नीचे के साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है हमको।
नेक को भी एज it is cut करेंगे। साइड से देखिए यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है हमने। ये देखिए, तो सभी पार्ट्स की कटिंग हो गई है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर लेना है। तो मेन फैब्रिक को रॉन्ग साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए स्टिच करना है। तो इसे हम सभी साइड से स्टिच करेंगे और साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको कट कर लेना है। अब यहाँ पर पेपर पेस्टिंग लेनी है और इसको कट कर देना है नेक को एज it is. Side से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करेंगे और इसे पेस्ट कर देना है। तो देखिए कई बार क्या होता है, कमेंट्स आते हैं कि मैम पेस्ट करना ज़रूरी है क्या? तो देखिए पेस्ट कर, पेस्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, पर आप इस तरीके से पेस्ट नहीं करना है तो आप स्टिच भी कर सकते हैं। ये देखिए, तो मैंने इसको स्टिच कर दिया तो भी ये सेट हो गया है। अब मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। ये देखिए कट लगाना है पूरे ही नेक पर। एक स्टिच हमें लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से कर देना है। तो ये देखिए हमने इसको स्टिच किया। अब बाकी साइड से स्टिच कर देना है इसे। ये देखिए, तो पहले हम नेक को स्टिच करेंगे। ये देखिए बाकी साइड से स्टिच कर दिया है। अब यहाँ पे हमें लेस को स्टिच कर देना है, तो नीचे के साइड रखकर हम स्टिच कर रहे हैं। कॉर्नर पर हमें इसे कट करके लगाना है।
ये देखिए नेट फैब्रिक है, साइड से हमें इसमें पट्टी लगाकर स्टिच कर लेना है। ये देखिए, तो हमने यहाँ पे पट्टी को लगा दिया है। दूसरे साइड भी इसी तरीके से पट्टी को लगाना है। ये देखिए, इस तरीके से दोनों को स्टिच किया। अब इसके ऊपर हमें ये वाला फैब्रिक रखना है, ये वाला पार्ट रखना है और उसको यहाँ से स्टिच कर देना है। ये देखिए, तो इस तरीके से हमने इसको स्टिच कर दिया है। अभी हम यहाँ पर जो हमारा नेक है उस पर पट्टी लगाकर इसे कंप्लीट करेंगे। तो जो नेट फैब्रिक है उसकी क्रॉस में पट्टी कट करनी है और डबल करते हुए नेक पर स्टिच करना है। कट लगाएंगे, एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। ये देखिए, तो नेक कंप्लीट हो गया। अभी साइड के प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। ये देखिए, दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। नीचे के साइड पट्टी लगानी है। पट्टी की जो विड्थ रखेंगे वो हम टू इंच की रखेंगे। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है।
अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देना है। आर्मोल की साइड पर हमें 0.75 इंच की गोलाई देनी है। अभी यहाँ पर सेंटर पर एक मार्किंग करनी है, यहाँ पर हमें मोती लगाने हैं। तो मैं यहाँ पर वाइट कलर के मोती लगाऊंगी। और ये जो मोती है वो हमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर लगाना है। ये देखिए इस टाइप से। तो देखिए मोतियों को लगाकर कंप्लीट कर लिया है। इसी के साथ फ्रंट पार्ट कंप्लीट होता है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.